Hello students, good morning all of you. So आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्लास सिक्स के चैप्टर नंबर फर्स्ट के बारे में, ठीक है। इस वीडियो में हम जो हमारे यूनिट टेस्ट फर्स्ट हैं उनका REVISION करेंगे। तो सबसे पहले हम रिवाइज़ करेंगे वेरी शॉर्ट आंसर। सो इस वीडियो में मैं आपको सभी क्वेश्चंस और उनके आंसर समझाऊंगी और उसके बाद आप सभी लर्न करेंगे, ठीक है। तो देखो स्टार्ट करते हैं। इसमें वेरी शॉर्ट आंसर है। इसमें सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है name two plants whose stems are used as food. हमें दो प्लांट्स के नाम बताने हैं, दो ऐसे पौधों के नाम बताने हैं जिनकी स्टेम्स को, जिनके तने को हम फूड के रूप में क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, भोजन के रूप में यूज़ करते हैं। तो कौन से कौन से हैं, एक तो पोटैटो और एक अनियन, ठीक है। पोटैटो मीन्स क्या होता है, आलू, और अनियन मीन्स क्या होती है, प्याज। हम इनके अलावा भी ले सकते हैं, जैसे कि शुगर केन हो गया, ठीक है, गन्ना हो गया, जिंजर अदरक हो गई। तो हम अपने मन से कोई भी दो एग्जाम्पल इसमें लिख सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने आपको नोटबुक में लिखवाया है केवल वही दो आप लिखो, ठीक है। लेकिन स्टेम्स होनी चाहिए, तना होना चाहिए, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन है name the process by which plants prepare their food. हमें उस प्रोसेस का नाम बताना है जिससे प्लांट्स जो हैं वो अपना खाना बनाते हैं। तो वो कौन सी प्रोसेस है जिससे प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस। कौन सी प्रोसेस है? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस। उसके बाद है give two examples of scavengers. हमें स्कैवेंजर्स के दो एग्जाम्पल बताने हैं। तो स्कैवेंजर्स कौन होते हैं, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए। तो स्कैवेंजर्स कौन होते हैं, जो कि फ्लैश और डेड एनिमल्स दोनों को खाते हैं, मतलब मीट, मीट मांस और डेड एनिमल्स को खाते हैं। तो अब स्कैवेंजर, कोई भी दो स्कैवेंजर ऐसे देखो कि जो फ्लैश भी खाते हैं और डेड एनिमल्स भी खाते हैं। तो कौन कौन हो गए, एक तो जैकल्स और एक वल्चर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है what is the rearing of honey bee on a large scale called. मतलब कि हनी बी, हनी बी मीन्स मतलब क्या होता है, मधुमक्खी। तो एक अधिक मात्रा में, एक लार्ज स्केल में हनी बी के पालन को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, एपीकल्चर कहते हैं, ठीक है। एपीकल्चर क्या होता है, rearing of honey bee on a large scale is called apiculture, ठीक है। तो एक ज़्यादा मात्रा में, एक अधिक मात्रा में, अ, हनी बी को पालना, हनी, हनी बी के पालन को, मधुमक्खी के पालन को क्या कहा जाता है, एपीकल्चर कहा जाता है। उसके बाद है give two examples of spices. हमें स्पाइसेस, स्पाइसेस क्या होते हैं, मसाले। हमें कोई भी दो मसालों के क्या बताने हैं, नाम बताने। तो मसालों के नाम तो हम आराम से बता सकते हैं, चिली हो गई, मिर्च हो गई, ठीक है, टर्मरिक क्या हो गई, हल्दी, फेनल सीड्स जिसको क्या हम बोलते हैं, सौंफ बोलते हैं, ठीक है। तो कोई भी दो एग्जाम्पल आप क्या कर सकते हैं, इसमें लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गए आपके वेरी शॉर्ट। कल के वीडियो में हम शॉर्ट का REVISION करेंगे, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन का, ठीक है। तो आज का जो आपका वर्क होगा वो यही होगा कि जो आपको पांच वेरी शॉर्ट समझाए गए हैं इनको आपको अच्छे से लर्न करना है। ये क्वेश्चन, ये वेरी शॉर्ट जो है ये एक एक वर्ड के इनके आंसर है। क्वेश्चन को समझो अच्छे से कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है और फिर उसको क्या करो, लर्न करो, और साथ में स्पेलिंग भी लर्न करनी है, ठीक है।